लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दवाना मत दिए साथियों आपके तप से और हम सब के साजा प्रयासों से महामारी के इस हमले को आपने काफी हद तक सभाला है लेकिन अभी संतोष का समय नहीं है हमें अभी एक लंबी लड़ाई लड़नी है अभी हमें बनारस और पुरवान चल के ग्रामिर्म इलाकों पर भी बहुत ध्यान देना है और अब मंत्र हमारा क्या होगा हर व्यवस्ता के लिए हर इकाई के लिए नया मंत्र यही है जहां बिमार वहीं उपचार यह हम भूले नहीं जहां बिमार वहीं उपचार जितनी हम उपचार उसके पास ले जाएंगे उतना हमारी हेल्थ व्यवस्ता पर दबाव बहुत कम होगा और इसलिए हम सब बारी सारी व्यवस्ताएं जहां बिमार वहीं उपचार इस सिध्धान पर और दूसरी बात माइक्रो कंटेन्मेंट जोन काशी ने भहुत सभलता पुर्वक उस पर ध्यान के दिर किया और उसका लाब मिल रहा है माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाकर जिस तरह आप शहर और गाउं में गर गर दवाएं बाट रहे हैं आपने मेडिकल की कीट पहुँचाईए गाउं के लोगों तक ये बहुत अच्छी पहल है इस अभियान को ग्रामीन इलाकों में जितना हो सके उतना व्यापक करना है डॉक्टर्स, लैप्स और ये मार्केटिंग कंपनियों को एक साथ जोड करके काशी कबच नाम से टेली मेडिसिन की सुविधागी ये भी काशी का बहुत इनोवेटिव प्रोग है इसका लाप गाउं गाउं में लोगों को मिले इसके लिए विशेश जागूता अप्यान भी चलाना चाहिए इसी तरह यूपी में कई सीनियर और यूआ डॉक्टर्स ब्री ग्रामेड इलाकों में टेली मेडिसिन के मादम से सेवा कर रहे हैं उनको साथ लेकर इसे और व्यापक किया जा सकता है कोवीड के खिलाप गाउं में चल रही लड़ाई में हमारी आशा बरकर और A.N.M. बेनों की भी भूमी का बहुत एहम है मैं चाहूंगा कि इनकी क्षमता और अनुभव का भी जादा से जादा लाब लिया जाए साथियों सेकंड बेव में हमने वैक्सिन की सुरक्षा को भी देखा है वैक्सिन की सुरक्षा के चलते काफी हद तक हमारे फरंट लाइन वर्कर्स सुनिश्चित रहे कर लोगों की सेवा कर पाए यही सुरक्षा कवच आने वाले समय में हर व्यक्ति तक पहुँचेगा हमें अपनी बारी आने पर वैक्सिन जुरू लगवानी है कोरोना के खिलाप हमारी लडाई जैसे सामोहिक अभ्यान बन गई है वैसी ही वैक्सिनेशन को भी हमें सामोहिक जिम्मेदारी बना रहा है